नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रियो आपको स्वागत करता हूं केयर ऑफ Web के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम Elementor website में हम स्मूथ स्क्रॉल ऐड कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये एक Single Page Website का डेमो है और यहाँ पर ये जो मेनू है इसमें हर एक सेक्शन का एंकर ऐड किया गया है और अगर हम यहाँ पर मेनू पर क्लिक करते हैं तो बहुत तेजी से यहाँ पर पर्टिकुलर सेक्शन में हमें वो स्क्रॉल करते हैं। और आज के वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम ये जो स्क्रॉल का स्पीड है इसको हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, इसको हम कैसे स्मूथ कर सकते हैं। तो नॉर्मली अगर हम CSS ID से किसी भी सेक्शन को हम लिंक करते हैं तो उसका स्पीड नॉर्मली इतना रहता है, Elementor में बहुत फास्ट रहता है। और आज हम जो सीखेंगे उसके बाद इसका स्पीड क्या रहेगा मैं आपको अभी दिखाता हूं। तो पहले आप इसका स्पीड देख लीजिए, देखिए कितना स्पीड से ये आ रहा है कॉन्टैक्ट सेक्शन में। और आज इस वीडियो में हम जो अचीव करेंगे वो है स्मूथ स्क्रॉल। मैं आपको दिखाता हूं, यहाँ पर कॉन्टैक्ट पर मैं क्लिक करता हूं तो देखिए बहुत धीरे से अभी वो हमें उस कॉन्टैक्ट सेक्शन में हमें ला रहा है। और अभी अगर मैं मिडिल का कोई सेक्शन में जाऊंगा तो वो बहुत स्मूथ से हमें वहां पर लाएगा। देखिए यहाँ पर FAQ पर क्लिक करता हूं तो देखिए ये जो स्क्रॉल है ये बहुत स्मूथली हो रहा है। तो आज के वीडियो में हम यही देखेंगे कि कैसे हम ये जो स्क्रॉल स्पीड है इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि कैसे हम Single Page Website में किसी भी सेक्शन को CSS ID के मदद से हम कैसे स्क्रॉल कर सकते हैं और पर्टिकुलर सेक्शन में हम रिडायरेक्ट कर सकते हैं, तो इसके ऊपर इस चैनल में एक डेडिकेटेड वीडियो है, आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इस चैनल में नए हैं दोस्तों तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं Elementor के रेडीमेड टेम्पलेट की मदद से यहाँ पर एक सिंगल पेज लेआउट डिजाइन कर लिया हूँ और यहाँ पर हर एक सेक्शन में हम एक CSS ID add किया हूं। अगर मैं इस सेक्शन के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप देखिए यहाँ पर एडवांस सेक्शन में मैं यहाँ पर CSS ID add किया हूं जिसका नाम है होम। इसी तरह मैं यहाँ पर ये जो अबाउट the company है यहाँ पर भी अगर मैं जाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पर CSS ID जो है वो है अबाउट। ऐसे मैं हर एक सेक्शन में CSS ID add कर लिया हूं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है सर्विसेज और ऐसे नीचे है यहाँ पर टीम, ओके, ऐसे देखिए CSS team और यहाँ पर है FAQ। ऐसे ही मैंने FAQ का भी वहां पर CSS ID दिया हूं और यहाँ पर कॉन्टैक्ट का भी ID दिया हूं। और ये जो सारे ID है मैं सेम टू सेम यहाँ पर मेनू में गया और मेनू में मैं यहाँ पर हर एक सेक्शन के लिए अलग-अलग यहाँ पर मेनू ऐड किया हूँ। ये कस्टम लिंक के मदद से यहाँ पर अगर आप कस्टम लिंक ऐड करेंगे और जो भी आपका ID है उसको अगर आप यहाँ पर दे देंगे, जैसे मैं यहाँ पर हैश साइन दूंगा क्योंकि ये CSS ID है, और फिर मैं यहाँ पर जो ID है उसको लिखूंगा। एग्जाम्पल के लिए हम लिख सकते हैं होम, क्योंकि हमारा होम एक ID था, या फिर हम लिख सकते हैं टीम, टीम एक हमारा ID था, और यहाँ पर हम इसका जो मेनू टेक्स्ट है वो लिखेंगे। ये मैंने ऑलरेडी उस डेडिकेटेड वीडियो में आपको दिखा चुका हूं। अगर आप नहीं जानते हैं इसको कैसे किया जाता है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। और फिर हमें करना है ऐड टू मेनू।
तो यहाँ पर ये जो है ये ऐड मेनू यहाँ पर हो जाएगा। तो हमें इसका जरूरत नहीं है क्योंकि मैं ऑलरेडी मेनू को क्रिएट कर लिया हूँ। हम मेनू को यहाँ पर सेव करते हैं। तो अभी हम दो तरीके से इसका जो स्क्रॉल स्पीड है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं किसी भी प्लगइन के मदद के बिना। हमें एक कोड स्निपेट यहाँ पर ऐड करना है। ये बहुत सिंपल है, आपको सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है। तो पहला जो है वो है CSS code. ये इतना इफेक्टिव नहीं है, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें भी थोड़ा सा जो स्मूथनेस है वो आ सकता है। और दूसरा जो कोड है वो है jQuery Code, उसको भी मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा, उसमें ज्यादा कंट्रोल आप कर सकते हैं। और आप एकदम घबराइए मत, ये जो कोड है ये मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको सिर्फ कोड को कॉपी पेस्ट करना है, ये बहुत सिक्योर है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो अभी पहले हम देख लेते हैं सीएसएस को हम कैसे ऐड कर पाएं। अगर आपके पास Elementor Pro है तो आप यहाँ पर ये जो सेटिंग कंट्रोल है, यहाँ पर ये सेटिंग, आप यहाँ पर जाइए और यहाँ पर फुल पेज का जो सीएसएस का ऑप्शन है, अगर आप यहाँ पर एडवांस में जाएंगे, देखिए पेज सेटिंग है, एडवांस में जाएंगे तो यहाँ पर आपको पेज में सीएसएस ऐड करने की यहाँ पर जगह दिया गया है, तो आप यहाँ पर ये कर सकते हैं। और अगर आपके पास एलिमेंटर फ्री है तो आप दो तीन तरीके से कोड को ऐड कर सकते हैं। एक है कि आप एक थर्ड पार्टी प्लगइन ऐड कर लें कोड ऐड करने के लिए, या फिर आपका जो थीम है उस थीम में आप जाएं और यहाँ पर आपको जो थीम कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है वहां पर आप जाएं और थीम कस्टमाइजेशन ऑप्शन में आपको एडिशनल सीएसएस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए ये मैं एस्ट्रा यूज कर रहा हूं, यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये थीम एडिशनल सीएसएस ऐड करने की जगह है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पर जो हमारा एलिमेंटर का जो एचटीएमएल विजिट होता है उससे भी आप कोड को ऐड कर सकते हैं। तो मैं दोनों तरीके आपको दिखाता हूं कि आप कैसे सीएसएस ऐड कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं ये दे दिया, ठीक है। और अभी हम यहाँ पर कोड को ऐड करेंगे। तो इस कोड को ऐड करने के लिए मैं ये लिंक दे दूंगा, आप यहाँ पर आ सकते हैं w3school.com। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक CSS single line CSS है, जहां पर आपको यहाँ पर HTML selector देना है और उसके बाद स्क्रॉल बिहेवियर स्मूथ ये लिखना है। तो मैं यहाँ पर इसको सिंपली कॉपी करता हूँ और फिर मैं जाऊंगा यहाँ पर एलिमेंटर पे HTML code के पास। क्योंकि हम यहाँ पर CSS use कर रहे हैं तो इसके पहले हमें कोड लिखने से पहले हमें यहाँ पर स्टाइल टैग ऐड करना पड़ेगा। मैं यहाँ पर इस विंडो को जूम कर देता हूँ और इसके अंदर हम वो जो कोड कॉपी किए हैं उसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। ओके, मैं इसको करता हूँ अपडेट। अच्छा, अपडेट करने से पहले हम स्पीड एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए अभी स्पीड कैसे है, इतना स्पीड है, ठीक है।
ये अप और ये एफ क्यू। तो अभी हम यहाँ पर अपडेट करेंगे, अपडेट, फिर हम देखेंगे प्रीव्यू में क्या चेंजेस आया। अभी हम क्लिक करेंगे कॉन्टैक्ट पर, तो देखिए थोड़ा सा स्लो वो स्टार्ट हो रहा है, उसके बाद फिर से वो स्पीड में वो कॉन्टैक्ट सेक्शन में हमें ला रहे हैं। तो CSS code इतना इफेक्टिव नहीं है Elementor में, तो इसीलिए हम वो जो jQuery है उसको हम ऐड करेंगे। और जैसे हमने यहाँ पर CSS को ऐड किया, इतना सिंपल तरीके से हम jQuery को भी यहाँ पर ऐड करेंगे। ठीक है, तो फिलहाल मैं ये जो है इस कोड को मैं यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ और अभी हम jQuery जो है कोड उसको हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। तो उसके लिए भी मैं लिंक नीचे दे दूंगा। यहाँ पर एक ब्लॉग है, आपको यहाँ पर ब्लॉग का नाम मैं दिखाता हूँ, अनबाउंस नाम का एक ब्लॉग है। और यहाँ पर इस पेज के नीचे यहाँ पर आप देखिए ये जो कोड है ये यहाँ पर इसको दिया गया है और आप देख सकते हैं इसको HTML में पेस्ट करने के लिए दिया गया है क्योंकि यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग ऑलरेडी लगा हुआ है। तो आप सिंपली यहाँ से यहाँ तक एंड तक इस कोड को यहाँ पर कंट्रोल सी करके कॉपी कर लीजिए और फिर आप आइए यहाँ पर आपका HTML विजिट पर, जो विजिट हमने यूज किया था CSS add करने के लिए, उसी विजिट में हम यहाँ पर ये जो कोड है इसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, पेस्ट। ओके, एक चीज ध्यान रखिए, जब हम HTML विजिट में जब हम CSS use करते हैं तो वहां पर स्टाइल टैग यहाँ पर यूज किया जाता है और अगर हम jQuery या फिर जावा यूज करते हैं तो उससे पहले यहाँ पर ये स्क्रिप्ट जो टैग है उसको यूज किया जाता है। ओके, तो अभी हम इसको अपडेट कर लेते हैं और फिर हम देखेंगे कि जो स्मूथनेस था उसमें क्या चेंजेस आया या नहीं। अभी मैं करता हूं कॉन्टैक्ट, देखिए बहुत स्पीड से ये स्मूथ अभी हो रहा है और इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं इसका स्पीड। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दिया गया है स्पीड का एक मेजरमेंट, ये वन सेकेंड है, one second equal to one thousand milli second. तो हम मैं इसको क्या करूंगा, मैं यहाँ पर ये जो वन सेकेंड है इसको मैं कर दूंगा फाइव सेकेंड। तो मैं सिंपली यहाँ पर वन को डिलीट करके फाइव लिख देता हूँ, फाइव थाउजेंड मिली सेकेंड। ओके, अभी मैं इसको करता हूँ अपडेट और फिर हम यहाँ पर प्रीव्यू में चेक करेंगे। पेज को और एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ मैं। अभी मैं क्लिक करूंगा कॉन्टैक्ट पर, तो देखिए ये यहाँ पर उसका जो स्पीड है वो रिड्यूस हो गया। अगर हम फिर से यहाँ पर टॉप में जाएंगे तो ये बहुत धीरे धीरे से ये हो रहा है। तो ऐसे हम स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर टीम पर क्लिक करूंगा तो स्मूथनेस और बढ़ जाएगा, क्योंकि टीम तक जो सेक्शन है, टीम का जो सेक्शन है उसमें पहुंचने के लिए वो फाइव सेकेंड यहाँ पर स्पेंड कर रहे हैं, ये जो स्क्रॉल का स्मूथनेस है। और अभी यहाँ पर अगर मैं नाइन थाउजेंड मिली सेकेंड कर दूंगा तो देखिए इसका जो स्पीड है और भी यहाँ पर बढ़ जाएगा। मैं नाइन थाउजेंड कर दिया, इसको मैं कर दिया अपडेट और फिर से मैं यहाँ पर इसको पेज को रिफ्रेश हो गया। और अभी मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ टीम पर फिर से, तो टीम सेक्शन तक पहुंचने के लिए ये जो स्क्रॉल है ये 9 सेकंड स्पेंड करेगा, तो ऑटोमेटिकली इसका जो स्मूथनेस है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, अगर मैं नज़दीक किसी भी सेक्शन को यहाँ पर क्लिक करता हूँ जैसे सर्विसेज, तो स्मूथनेस और बढ़ जाएगा। तो अभी ये जो हीरो सेक्शन है, होम सेक्शन है, वहां से सर्विसेज का जो सेक्शन है यहाँ तक आने के लिए वो 9 सेकंड स्पेंड करेगा, इसीलिए इसका जो स्मूथनेस है वो बढ़ जाएगा। तो इस कोड का सबसे ज़्यादा मतलब आ, अच्छी बात यह है कि यहाँ पर आप इसका जो स्पीड है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा और आप आसानी से इस कोड को अपने Single Page Website में यूज करके इसका जो स्मूथनेस है वो आप ऐड कर पाएंगे। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन भी दबाइए ताकि Elementor के ऊपर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपके मन में इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में जाके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जरूर उत्तर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।